Hello friends, income tax के केसेस की सीरीज में आज जो केस हम लोग डिस्कस करेंगे उस केस का नाम है principal commissioner of income tax and another versus GALI JANARDHANA REDDY। ये केस 454 ITR page number 467 पर रिपोर्ट हुआ। मैटर KARNATAKA HIGH COURT ने डिसाइड किया और इस केस का जजमेंट 31 मार्च 2023 को आया। इस केस को डिस्कस करने का मेन कारण यह है कि यह केस इस चीज का एक परफेक्ट एग्जाम्पल है कि यदि लॉ के अंदर किसी चीज की कोई मर्यादा दी हुई है या कोई प्रोसीजर दिया हुआ है तो वो प्रोसीजर, चाहे वो Assessee की जिम्मेदारी हो या वो डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी हो, उस प्रोसीजर को पूरा किया जाना चाहिए। यदि उस प्रोसीजर को फॉलो नहीं किया जाता तो चाहे असेसमेंट कितने भी मेरिट पर की गई हो, वो असेसमेंट मान्य नहीं होती। ये केस इस चीज का एक परफेक्ट एग्जाम्पल है। जैसा कि हम जानते हैं कि Section 153C के अंदर उस Assessee की असेसमेंट की जाती है जिस Assessee के डॉक्यूमेंट्स, दस्तावेज या कोई ऐसा मटेरियल उस Assessee के यहां मिल जाता है जिस Assessee के यहां सर्च होती है। जर्नल एक प्रोसीजर यह है कि जिस Assessee के यहां सर्च हुई, उदाहरण के तौर पर ए Assessee के यहां सर्च हुई और उस ए Assessee के यहां किसी बी Assessee से रिलेटेड कोई ऐसी इंफॉर्मेशन मिली जिससे यह पता चलता है कि बी Assessee ने भी कोई अनडिस्क्लोज्ड इनकम कमाई है, तो डिपार्टमेंट के पास Section 153C के अंदर यह अधिकार है कि वो उस दूसरे Assessee बी की भी असेसमेंट कर सकती है। लेकिन यह असेसमेंट करने से पहले जिस Assessee के यहां सर्च हुई है उसके असेसिंग ऑफिसर को यह सेटिस्फैक्शन रिकॉर्ड करनी है कि ये डॉक्यूमेंट्स ए Assessee से रिलेट नहीं करते, ये डॉक्यूमेंट्स बी Assessee को रिलेट करते हैं या बिलोंग करते हैं। यदि जिस Assessee के यहां सर्च हुई है उसका असेसिंग ऑफिसर इस सेटिस्फैक्शन को रिकॉर्ड नहीं करता तो जो भी असेसमेंट दूसरे Assessee की की जाती है वो Assessee, वो असेसमेंट जो है वो नल एंड वाइड होगी। अब प्रश्न यह उठता है कि ये सेटिस्फैक्शन किस स्टेज पर रिकॉर्ड की जा सकती है या ये सेटिस्फैक्शन डिपार्टमेंट को कब हो सकती है।
जब किसी Assessee के यहां सर्च हुई उस वक्त डिपार्टमेंट को यह लग सकता है कि ये डॉक्यूमेंट्स किसी और Assessee से बिलोंग करते हैं। जब जिस Assessee के यहां सर्च हुई उसकी जब असेसमेंट चल रही है उस वक्त असेसिंग ऑफिसर को यह लग सकता है कि ये डॉक्यूमेंट्स ए को बिलोंग नहीं करते, बी को बिलोंग करते हैं, या जिस Assessee के यहां सर्च हुई है उसकी असेसमेंट कंप्लीट होने के बाद यह लग सकता है कि ये डॉक्यूमेंट्स ए से बिलोंग नहीं करते, बी को बिलोंग करते हैं। तो ऐसी परिस्थिति के अंदर जिस Assessee के यहां सर्च हुई है उसके असेसिंग ऑफिसर को SATISFACTION रिकॉर्ड करनी है कि ये डॉक्यूमेंट्स ए को बिलोंग नहीं करते, बी को बिलोंग करते हैं। जब तक ये SATISFACTION रिकॉर्ड नहीं की जाती, जब तक उस असेसिंग ऑफिसर के पास ये पावर नहीं आती कि वो दूसरे Assessee की असेसमेंट Section 153C में कर पाए। इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता कि जो सर्च का असेसिंग ऑफिसर है और जो दूसरे Assessee का असेसिंग ऑफिसर है, यदि वो सेम भी है तब भी उस असेसिंग ऑफिसर को SATISFACTION रिकॉर्ड करनी है जो असेसिंग ऑफिसर उस Assessee का है जिस Assessee के यहां सर्च हुई है। इस केस के अंदर असेसमेंट कंप्लीट की गई Section 153C के अंदर विदाउट SATISFACTION को रिकॉर्ड किए हुए। Assessee ने सीआईटी अपील में उसको चैलेंज किया, सीआईटी अपील ने Assessee की बात नहीं सुनी। आईटीएटी ने और हाई कोर्ट ने यह कहा कि जो प्राइमरी रिक्वायरमेंट थी SATISFACTION रिकॉर्ड करने की वो नहीं की गई, इसलिए जो भी सात सालों की असेसमेंट की गई वो असेसमेंट वैलिड नहीं है। इसमें फ्रेंड्स एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि जिस Assessee के यहां सर्च की जाती है तो जिस साल में सर्च की जाती है उसके पिछले छह सालों की असेसमेंट की जाती है, और जिस साल की सर्च हो, जिस साल में सर्च होती है उस साल की असेसमेंट Section 143(3 में की जाती है। लेकिन जो दूसरा Assessee है जिसके डॉक्यूमेंट्स मिले हैं उसके लिए डेट ऑफ सर्च कौन सी मानी जाएगी? उसके लिए डेट ऑफ सर्च वो मानी जाएगी जिस डेट पर सर्च्ड Assessee के असेसिंग ऑफिसर ने दूसरे Assessee के असेसिंग ऑफिसर को डॉक्यूमेंट्स हैंडओवर किए या SATISFACTION रिकॉर्ड करी। फ्रेंड्स, ये केस बहुत इंपॉर्टेंट है उन सब असेसमेंट्स के लिए जहां पे Section 153C में असेसमेंट की जाती है। वीडियो के अंत में एक बार फिर मैं केस का नाम रिपीट कर रहा हूं। केस का नाम है Principal Commissioner of Income Tax and another versus Gali Janardhana Reddy. ये केस 454 ITR पेज नंबर 467 पर रिपोर्ट हुआ। मैटर KARNATAKA HIGH COURT ने डिसाइड किया और इस केस का जजमेंट 31 मार्च 2023 को आया। Thank you friends.